नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है Career counselling की हमारी सीरीज़ में। Career counselling की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम गवर्नमेंट jobs की बात करेंगे। देखो बच्चों, हमारी सीरीज़ में हम केंद्र सरकार की भर्तियों के बारे में देख रहे हैं कि केंद्र सरकार कौन-कौन सी भर्तियां निकालता है और उन भर्तियों को करवाने के लिए कौन-कौन से बोर्ड के द्वारा रिक्रूटमेंट की जाती है। जैसे कि आपको पता है अलग-अलग बोर्ड है। जैसे अगर आप प्रशासनिक सेवा में जाना चाहते हैं, यानी कि ग्रुप ए से संबंधित भर्तियां देखना चाहते हैं केंद्र सरकार के अंदर, तो उसके लिए है यूपीएससी, यानी कि उसके लिए जो भर्ती कंडक्ट करवाई जाती है वो यूपीएससी के द्वारा करवाई जाती है। ऐसे ही बच्चों, अगर आप रेलवे के अंदर जाना चाहते हैं या रेलवे के अंदर कोई जॉब पाना चाहते हैं तो उससे जो संबंधित भर्तियां हैं वो आरआरबी यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा कराई जाती है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं बच्चों, आप बैंकिंग क्षेत्र के अंदर जाना चाहते हो, यानी कि आप बैंकों के अंदर क्लर्क या पीओ की पोस्ट तक जाना चाहते हो, तो आपको आईबीपीएस के द्वारा कंडक्ट करवाई जाने वाली भर्तियों को देखना होगा। आईबीपीएस यानी कि institute of banking personnel and selection, ये आईबीपीएस के बारे में आपको देखना होगा, यानी कि आईबीपीएस जो भर्तियां करवाती है उनके बारे में देखना होगा। ऐसे ही बच्चों, ग्रुप बी और ग्रुप सी की जो नॉन टेक्निकल भर्तियां होती हैं उनको करवाने की जो जिम्मेदारी होती है वो होती है एसएससी के ऊपर। एसएससी बच्चों समय समय पर अनेकों रिक्रूटमेंट निकालती है जो अलग-अलग लेवल पर होती है, यानी कि अगर आप मैट्रिक पास हैं तो उसके लिए एक अलग प्रकार की भर्तियां होगी, अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो उसके लिए अलग भर्तियां होगी, और अगर आप ट्वेल्थ के अलावा अगर आप ग्रेजुएशन यानी कि स्नातक हैं, आप डिग्री धारक हैं, तो उसके डिग्री के ऊपर एक अलग यानी कि स्नातक स्तर के ऊपर एक अलग प्रकार के रिक्रूटमेंट निकाली जाएगी। वो डिपेंड करता है आप किस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं। तो आइए आज की हमारी सीरीज शुरू करते हैं और आज की सीरीज में हम बात करेंगे एसएससी कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल यानी कि सीजीएल के बारे में। जैसे कि नाम से ही संबंध है, संबंधित है, स्पष्ट हो रहा है ग्रेजुएशन लेवल। ग्रेजुएशन लेवल यानी कि इस भर्ती को देखने के लिए आपकी जो मिनिमम योग्यता जो है वो होनी चाहिए बच्चों स्नातक, और स्नातक इन एनी स्ट्रीम, यानी कि अगर आपने किसी भी स्ट्रीम के अंदर स्नातक कर रखी है तो आप SSC CGL का पेपर दे सकते हैं। और अगर इसके अंदर मैं एज की बात करूं बच्चों, तो इसके अंदर मिनिमम जो एज है वो रहती है 17 ईयर, और बच्चों जो मैक्सिमम एज है वो रहती है 25 ईयर। ये डिपेंड करता है बच्चों आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यानी कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आप मैक्सिमम एज 25 साल तक पेपर दे सकते हो। वहीं अगर आप ओबीसी या एससी एसटी से डिपेंड, एससी एससी से हो तो ये आपके लिए एक अलग से एज रिलैक्सेशन किया गया है। अगर आप ओबीसी से हो तो 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है आपको, वहीं अगर आप एससी एसटी से हो तो आपको 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है।
अच्छा, अब मैं भर्ती प्रक्रिया के बारे में देखूंगा, उससे पहले अपने देख लेते हैं कौन कौन सी भर्तियां या कौन कौन से पोस्ट के लिए सीजीएल की भर्ती करवाई जाती है। तो एसएससी द्वारा स्नातक स्तर पर, यानी कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए, स्नातक स्तर पर SSC CGL भर्ती के अंतर्गत ग्रुप बी के विभिन्न पदों के लिए, ग्रुप बी यानी कि नॉन गजेटेड पदों के लिए, यानी कि अराजपत्रित के लिए परीक्षा करवाई जाती है, जैसे income tax inspector, excise inspector, audit officer, assistant in ME इत्यादि। यानी कि काफ़ी महत्वपूर्ण पद है, काफ़ी ऊंचे ऊंचे बड़े बड़े पदों के ऊपर ये भर्ती करवाई जाती है। अब मैं बात करता हूं बच्चों भर्ती प्रक्रिया की। तो बच्चों ये भर्ती प्रक्रिया कुल तीन स्टेप में चलती है, जिसके अंदर पहले होता है टीयर वन, उसके बाद टीयर टू, उसके बाद टीयर थ्री, और इन तीनों के नंबर जोड़कर लास्ट में अंतिम में मेरिट रूप में आपका चयन किया जाता है। तो आइए इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में जानें और सबसे पहले बात करें टीयर वन की। देखो बच्चों टीयर वन जो है वो कुल चार पार्ट्स में डिवाइड होता है, यानी कि ये इसके अंदर चार सेक्शन होते हैं, जिसके अंदर पहला सेक्शन होता है जनरल अवेयरनेस का, इसके बाद जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसके बाद मैथ या एप्टीट्यूड, मैथ या एप्टीट्यूड, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो बच्चों इंग्लिश। इन सब के बच्चों 25-25 क्वेश्चन रहते हैं, यानी कि 25 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के, 25 क्वेश्चन रीजनिंग के, 25 क्वेश्चन मैथ या एप्टीट्यूड के और 25 क्वेश्चन इंग्लिश के रहते हैं। तो बच्चों ये रहते हैं 25-25 क्वेश्चन, और प्रत्येक क्वेश्चन होता है दो नंबर का, यानी कि प्रत्येक सेक्शन कितने नंबर का हो गया, 50 नंबर का। तो ऐसे ही 50 50 50, तो टीयर वन जो होता है बच्चों वो आपका होता है 200 नंबर का। और ये objective type objective type paper होता है, कंप्यूटर बेस्ड पेपर होता है। इसके अंदर जनरल अवेयरनेस की मैं अगर बात करूं तो जनरल अवेयरनेस के अंदर जो मेन पार्ट रहता है वो रहता है स्टेटिक जीके का। मेन पार्ट रहता है स्टेटिक जीके का, जिसके अंदर अगर मैं बात करूं तो इंडियन हिस्ट्री, जैसे कि बच्चों आपको पता है हिस्ट्री भी आगे तीन पार्ट्स में डिवाइड है, जिसके अंदर मॉडर्न हिस्ट्री, मिडाइवल हिस्ट्री और एंशियंट हिस्ट्री, यानी कि प्राचीन हिस्ट्री जो प्राचीन काल से जो संबंधित है, इसके बाद मिडिवल मध्यकालीन हिस्ट्री, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो Indian geography, Indian polity, art culture, environment, science, computer, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो current affairs, books and authors, books and authors, sports, यानी कि कुल मिलाकर बात यह बच्चों कि जनरल अवेयरनेस का एक काफ़ी बड़ा सिलेबस रहता है, जिसके अंदर कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद मैं जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग की बात करूं तो जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के अंदर मिरर बेस्ड क्वेश्चन, लॉजिकल जो सीरीज है उनके ऊपर क्वेश्चंस, वर्बल और नॉन वर्बल सीरीज के ऊपर क्वेश्चंस, कैलेंडर, कैलेंडर के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, क्लॉक के ऊपर, इनकी कुल मिला के 25 क्वेश्चन किससे आते हैं, रीजनिंग के आते हैं। 25 क्वेश्चन मैथ के और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन। इसके अंदर एरर्स भी आती है, एरर फाइंड करना भी आएगा, फिलिंग द ब्लैंक्स भी आएगा, सिनोनियम, एंटोनियम। इसके अलावा एक जो 5 क्वेश्चन इसके अंदर या तो क्लोज टेस्ट होगा या इसकी जगह पैसेज आता है। तो कुल मिलाकर यहाँ ईडियम्स वगैरह को मिलाकर 25 क्वेश्चन किसके आते हैं, इंग्लिश के आते हैं। देखो बच्चों टीयर 1 के अंदर नेगेटिव मार्किंग जो होती है वो वन बाय टू होती है, यानी कि पॉइंट फाइव नंबर, या ऐसे मैं बोलूँ कि वन बाय फोर्थ, यानी कि अगर आप कोई क्वेश्चन करते हो तो उसका एक बटा चार गलत करते हो तो उसका एक बटा चार अंक काट लिया जाएगा। एक बटा चार यानी कि वहाँ 2 नंबर का क्वेश्चन है तो कितने नंबर कटेंगे आपको, आधा नंबर आपका काट लिया जाएगा। तो टीयर 1 में मेरिट बनने के बाद जब आप टीयर 1 क्वालिफाई कर लेते हो तो उसके बाद आप जाते हो बच्चों टीयर 2 के अंदर। बच्चों टीयर 2 जो होता है, ये टीयर 2 के अंदर 2 पेपर होते हैं, एक ही दिन में करवाए जाते हैं बच्चों, और दोनों पेपर दो-दो घंटे के होते हैं। यहाँ टीयर 1 का जो टाइम होता है बच्चों वो होता है 1 घंटा, 1 आवर्स का, जबकि टीयर 2 के अंदर 2 पेपर होते हैं और दोनों ही दो-दो घंटे के होते हैं। पहला पेपर होता है मैथ का, जिसके अंदर 100 क्वेश्चन रहते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का, यानी कि 200 नंबर का मैथ का पेपर रहता है। ऐसे ही दूसरा पेपर होता है इंग्लिश का, जिसके अंदर 200 क्वेश्चन रहते हैं, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का रहता है, 1 नंबर का। तो टोटल 400 नंबर का टीयर 2 होता है। यहाँ देखो बच्चों 200 नंबर का टीयर 1, 400 नंबर का टीयर 2, 600 नंबर। अब यहाँ भी मेरिट बनती है और यहाँ जो मेरिट बनकर जो आगे जाते हैं उनके लिए जो एग्जाम आता है बच्चों वो होता है टीयर 3। और टीयर 3 जो होता है बच्चों वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का होता है, यानी कि यहाँ आपकी लेखन कला के जो है उसके बारे में देखा जाता है। लेखन कला के अंदर एक तो आपको ऐसे मिलेगा, ऐसे के साथ आपको या तो पत्र मिल सकता है यानी कि लेटर मिल सकता है, लेटर की जगह एप्लीकेशन या प्रेसी भी आ सकती है। तो ये होता है बच्चों, इसमें टाइम रहता है 1 घंटे का और ये होता है 100 नंबर का। अंतिम जो मेरिट होती है बच्चों, ये 400 नंबर, ये 200 नंबर और ये 100 नंबर, इन 700 नंबर को मिलाकर अंतिम मेरिट बनती है। अब इन 700 नंबर में आपने जितना भी स्कोर किया होता है उस आधार पे आपको मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन किया जाता है और उस मेरिट बेस पे आपको अलग-अलग पोस्ट मिलती है, जैसे income tax inspector, excise inspector, circle inspector, W, काफ़ी सम्मानजनक पद है यहाँ जो आपको डायरेक्ट इस रिक्रूटमेंट के द्वारा दिए जाते हैं। ऐसे ही बच्चों अनेकों भर्तियां हैं जिनके बारे में हमने अलग-अलग वीडियो बना रखी है, तो आप अन्य वीडियो के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी दूसरी वीडियो भी देख सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।